नेताजी सुभाष मेडिकल कॉलेज एन होस्पिटल मल्टी स्पेशलिटी 350 बेडिट होस्पिटल अनुभवी डॉक्टर्स and trained paramedical staff 24 hours emergency services नेताजी सुभाष मेडिकल कॉलेज एन होस्पिटल आज भाई बहनों का पर्ध भाई आदूज है जो दिवाली के दो दुनी बाद मनाया जाता है रक्षा बंधन की ही तरह योधी भाई बहनों का एक महित्व पूर्ण त्योहार है हाईदूज का पर्ग भाई बहन के प्यार त्याग और समर्पन का प्रतीक है आज 16 नवंबर को भाई या बूज पूरे देश में धून धाम से मनाया जा रहा है इस दिन बहने अपने भाईयों की लंबी आयू, सुखी जीवन, शांती और समर्प्धी के लिए ईश्वर से प्रार्थना करती है भाई दूज हर साल कार्तिक शुखी पक्ष की द्वितिया तिती को मनाया जाता है इस बार भाई दूज का शुख मुहूर्थ है दोपहर 12 बच के 56 मिनट बजे से लेकर 3 बच के 6 मिनट बजे तक बहनों को चाहिए वे इस शुख समय में ही भाई को कुमकुम का टीका लगाएं इससे शुख फल की प्राप्ति होगी भाई दूज प्राह का समया दोपहर 12 बच के 56 मिनट से रात 3 बच के 6 मिनट तक अधवितिया तिती 17 नवंबर 2020 को सुख साथ बच के 6 मिनट बजे तिती समाप्त 17 नवंबर 2020 को प्राता 3 बच के 56 मिनट मिनट पर कैस करें इस दिन अपने भाई की पूजा भाई दूज के दूज सुख सूर्योदे से पहले उठकर सनान करें और साफ कपड़े पहने इसके बाद भाई बहन दोनों मिलकर यम्राज, यम के दूजों और चित्रगुप्त की पूजा करें बहनों को भाई दूज पर भाई की आर्ती उतारने के लिए कई चिजों की जरूरत होती है आर्ती के लिए ठाली में चावल के दाने, सिंदूर, फूल, चांदी का सिखा, सुपारी, पान का पत्ता, नारेल, फूल माला, मिठाई, कलावा, दूब, घास और केला जरूर होना जरूरी है अनकूप कूपती महिलाए अनकूप कूपती महिलाए आर्ती उताने के बाद अपने भाई को स्वादिश्ट पूजन जरूर परोसें इसके बाद अनकूप कुपती महिलाए आर्ती महिलाए आर्ती उताने के बाद आर्ती उताने के बाद पूजन जरूरी है आर्ती उताने के बाद – बात उताने के बाद iemand के बाद आर्त कूपयात झाल झाल